यूपी से हैं शारदा जी स्वागत है आपका हालो हाँ जी असलालेगू वालिकूम असलाव वालिकूम असलाव यूँ साम नोजी मेरा नाम तुम जैहिर स्वागत है आपका बताईए माम सवाल करेए नहीं प्रत्राइब कि नापका कलवा आपको गवाल विए किस थी इसकी? ताथ की दाथ की दाथ की दाथ की दाथ की? अच्छा, सवाल क्या है आपका? तो इन उसमेन आम को इपी कावाब क्या रख आख नोख शोब जिस मेंचे आदियों, अबुका कलव में जी मैम एक बर दुबार अब दोहराईए अपना सवाल मैं तकलीफ बताये, तकलीफ क्या हो है आपको मैं इंट बताये टकलीफ क्या हो रहाई आपको हाकीम सब चीके बहुत आ रही हैं उससे हागे के बाद समझने हैं पिटा आपकी आवाद ऐसे लहरा के आ रही है दरिया के पानी की तरह कभी आती है कभी नहीं चीके अगर आ रही हैं तो थो अप इमनिटी पर काम करें है इमनिटी Shell पिट्टी रोधक शम्त आप पे कम है जिसको भी चीके खासी बल गब नजला रहता रहता है तो वह जब तक नहीं जा सकता जब तक睡निटी पूल रूप से नहो है इम्मुनिटी कम हो जाती है तो इम्मुनिटी का नुस्खा मैं अक्सर बताता ही हूं सपिस्तान, उन्नाब, अलसी तीन चीजे सो सो ग्राम ले सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, सो सो ग्राम और इसमें तीस ग्राम पीपले मिलाकर इसका पाउडर बनाकर आप एक चम्मस सुबा एक चम्मस शाम खाया करें गरम पानी से खटी चीज़े छोड़ दिया करें बिल्कुल खटी चीज़े नीवू, इमली, आम का अचार सब छोड़ना पड़ेगा फिर आप इसे इस्तिमाल करें और पांच-छे महीने करें संबल से हैं सुल्ताना जी स्वागत है आपका मैम, जी असलालेकूम, वालीकूम, असलाम मैम, ठीक है आप, जी हम ठीक हैं, आप कैसी हैं, हाँ मैं भी ठीक हूँ, शल्या जी आपको तो देखकर दिल खुश हो जाता है, बिल्कुर में डौर लगती हैं आप, शुक्रिया मैम, शुक्रिया, हाँ, और हाकीम साथ सलाम लेकूम, वालीकूम, जीती रही है, कैसे हैं हाँ, बुड़े आदमे की कोई तारीफ नहीं करता, सब जवाना की करते हैं, आप तो हैं अच्छे, जादा तारीफ करते हैं, डर लगता है मुझे, इसलिए डर लगता ह पूछो क्यों, कभी-कभी नजर हो जाती है, जिब ज़्यादा इंसान तारीफ करता है, तो मुझे रर लगता है, कहीं इस तारीफ को भी नजर नहो जाए, महबब ज़्यादा करता है, तो महबब को नजर नहो जाए, तो आप चाहरे हैं इनको नजर हो जाए, किसको, मैं श कँ चाहरा हूं रहा हूं, शैलजय को नजर होगी है, मुझे नहीं हो Ayla जो नजर अगगी और आपको होगी और नजर भी अलग अलग तरीकिकी होती है और सच पूछो नजर होती भी अपनों की है क्योंकि अपने ही चुछारा प्यार करते हैं लेकिन माशाआलला आप बहुत अच्छे हैं दोनों और इंशाआलला नजर नहीं होगी और नजर अगर होगी तो उसके भी इंतिजाम है लगा बढ़ा है नजर उतार देना फिर दूर से ही टेलिवीजन के ऐसे कैसे आप ठीक है अल्ला आपको हमेशा खुछ रखे सलामत रखे और आपकी हर जाइज तमनना अल्ला पूरा कर दे आप बहुत अच्छी लगी खुछ हो गई हमारी बास से तो हम भी खुछ हो गए आपकी बास से तो हमेशा मगुछ रहती हूं बडा अच्छा लगता है और दो दिन आपका हाथ थे ना सटर ऍर्डीन आपका पता लगा ना संड़े में पता लगा आपका दो दिन आपने प्रोग्राम ने जिया वैसे मैं सोच रही कि हूँ सकता है दिल्ली आ गए हो आप दिल्ली आ गया गाहूं से अच्छा और आपको बता दूं कि एक संस्था विदेश की संस्था ने मुझे दॉक्टरेट का डिगरी दिये पीजडी माशाओला माशाओला तो प्रोग्राम चला था तो किसी ने पूचा शगुफता आपने क्या किया है तो मैंने का ये पीजडी है लेकिन मैं भी कल से पीजडी हो गया हूँ तो मैं और शगुफता तो फीजडी है पता न, शटीं शगुफता किया है मुझे नहीं पता हुई शेल्जा के खूबियां सामने से जादा दिखती हैं और अंदरों नी भी है और इतनी खूबियां सामने दिखती है तो अंदर कौन सी खूबिय नहीं होगी बता ही क्या सवाल पेश अच्छा मैं यह कह रहे हैं कि पहले चीज़ तो यह आपको मुबारक हो आपनी खूबरी सुनाई बड़ अच्छा लगा और आज हमारे जो दूद्ध देते हैं घर पे वह आये थे तो पिछले दूंगी मदर की बहुत तवियत फराब थी मैंने पूछा क्या हो गया चैने लगे मुझा क्लस्ट्रोल बना रहता है और उनको शुगर भी है तो मैंने का आप उनको जैतुन कर सिर्का मंगा लिए अपिया कंपनी का मैं आपको हर्प लाइन नंबर जो है वो दे दूंगी आपको तो बोले मेरे तो भी हालात नहीं है वाजी तो मैंने का अच्छा कोई बात नहीं आप परिशान नहीं तो मैंने का मेरे पास खाल ले जाओ मैंने उनको ऐसी बट्रिल उठासी दे दिया बता दिया आज मुझे बता रहे है मेरी मा को बहुत फाइदा हुआ है अब उनका बीपी भी नहीं बढ़ता है शुगर में भी उनके कंट्रॉल है और बागी मैंने का और सुकून भी है तो मुझे बड़ी खुशी हुई इस बात को सुनके और कहने लगे आप मुझे और मंगा सकती है मैं तो मैं आपको नं वाइदा होता है और वो बताती है आकर और मेरा सवाल ये है कि मैं पूछ रहे ति गोन मुरींगा और ये गोन चिया जिक हम गरम पानी के साथ Bennett उस में सकते हैं में जरूर कर सकते अगरों सुनके और कोई सवाल तूने है मैं आपका ओने का है सवाल और है having a दूसर सवाल या है कि हमारे जो पड़ीब सर है उनको बता रहे थे कि रात में नहीं आती तो मैंने उनको भी उई सैटून का सिर्का बताया था आप रात में लीजेगा दो तीन चमाज पानी में जालके इंशाला आपको नेंद आएगी और उनको यूरीन के लिए बता रहे थे हर घंटे मुझ मुझे वहाँ जाना पड़ता है टाइलेक में तो मैंने का रही तो बड़ी प्रॉब्लम है तो मैंने उनको फिर बताया मैंने का एक वह लाजवन्ती आती है लाजवन्ती आप ले लीजे और चलगो जिका कौन और वह एक चुट्की डालना है और लाजवन्ती आदा चमच और अदा चमच्च ये अल्सी कापॉटर और इसको आप जिनमे एक बार या दो बार लेंने आप मुझे ये नहीं बoughtा ये पानी से लेना है ये दूट से लेना है तो मैंने बताया तो नहीं पानी से ही मैंने का जब हकीम साब ने अपना ही नुखका बताया था तो दूर्ट का कहीं जिकर ने किया था पानी कहीं किया था तो आप बताईए चाही बात सही है जी हाँ बहुत खिजमत माशाला कर रही है आप और आपकी महबत ऐसी है कि लोगों को फाइदा भी हो जाता है शायद मैं नुखका बता हूँ तो इतना फाइदा ना हो आपकी महबत से ज्यादा फाइदा रहा था नियत होती है कि आपको खिदमत का जजबा है और लोग इसका फाइदा भी उठा लेते होंगा मैं जानता हूँ कि एक आदमी जो अपनी मां को दवा दिलवा रहे है ऐलोपैतिक तो दे रहे है उसके लिए उनके पाप पैसे है लेकि युनानी के लिए नहीं है तो अल्ला आपकी हिफाज़त करे बरहाल ये नुस्खा ज तिक रकें और यही नुस्खा है और एकदम जाम कर दिता है किसी को वो पेशाब बार बार आता हो किसी को वाइट डिस्चारज की सिकायत हो किसी को सैलान की हो यानि ओर्तों के मर्स को सैलान कहते हैं, अगर्दों के मर्स को जिर्यान, जिसे धातू रोग भी कहा जाता है ये अक्सर खौतीन में, महिलाओं में और बच्चों में परिशानी हैं और वो शेयर भी नहीं कर सकते एक दो खुराक खाले तो उसी दिन एकदम चाम कर देते हैं घरेलों उसका है आपको याद है और उनको बहुत च्छा काम करेगा और उन्हें जरूर दीजे बहुत शुक्री हमारे साथ जुड़ने के लिए अगली कॉलर है शार्दा जी स्वागत है आपका जी नमस्कार मैं हाकिम साब से बात करना थी आप से मेरे एक अफ्टे पहले बात हुई थी तो मेरे हस्बेंट को क्लोडिंग हुई थी उस पारे में कट गाया था पूरी बात नहीं हुई थी तो मैंना बहुन सिया मंगवा लि भी है वो पूछना था मज़े आपको ठीक है अच्छा देखिए गौन सिया आदा गिराम सुबह नाश्टे के बाद आदा गिराम शाम को लेना है यह उनके दर्द के लिए है और क्लोडिंग के लिए और नस्वों में ताकत के लिए है और क्लोडिंग के लिए ये जो नमक जैतून आया है, एक चुटकी में जितना आ जाए, पानी में मिला दीज़े, एक गिलास में या दो गिलास में, और एक चुटकी, आप जो मीठा सोडा आपके किचन में होता है, बैकिंग पार्डर जिसे कहते हैं, मीठा सोडा या खाने का सोडा, वो भी मिला और सुबा और शाम दो बार दीजे कभी भी दीजे दो बार देना है सुबा और शाम ये पानी पिलाना है तो इस से क्लोटिंग्स में और फालिज में और चर्बी में कमी आएगी और ब्रेट पेशल नॉर्मल की तरफ जाने लगेगा कॉलिस्टॉल कम होता है और डाइबटीज की दवा लेते रहें और डाइबटीज के लिए गौन चिलगोजा एक एक चुटकी लिया जाए तो डाइबटीज भी कम होना मुम्किन है अगले कॉलर है प्रेमचन त्यागी जी स्वागत है आपका नमस्कार मैं जी नमस्कार सर सब बहुत बहुत बेटर है आज आपके सामने हूं शेलजा तयागी बैटीए तयागी साब हाँ मैंने देखा है कि लाइब आगे आप स्टूडियो में बड़ी खुशी है आपको देखके और सर आदमी आया तो जमीन पे बगवान नहीं चीडिये वेज़ा है कि लोगों की खिदमत करें दुख सुक में कामाईं लेकिन इनसान एक ऐसा है पता निक किस तुनिया में फो जाता है और क्या करने लग जाता है अगे दर्थी पैक्ता तो इसी लिए है वो लेकिन बहुत आदमी ऐसे आज़ दुख सुक में कामाई आते हैं आप जैसे जैने बाद है मैं आपके मुक्से सुनना चाहता हूं, वो गी प्रोग्राम देख रहे हैं, जिनका है वो पेज महां तुम देखना हूं, गुरू जी बताएंगे आपको सारा कुछ और सर, हम तो यही दूआ करा हैं, कि जब तक आपकी जिन्दी है, ऐसी हमारे को दीख करे रहे हैं, यही बैठ चली और आपके केस तो मेरे पास बहुत आपने हैं सर, मैं बहुत ताओं, समसे को 30-50 तक पोट गया मैं, जो मैंने ठीक कर दिया है ठीक है दिनराब सेवा यही सोचता हूँ, कि दिनराब सेवा में ही निकल जाए जिन्दी आप क्या वैद हैं क्या आप मैं शुरू से मतबल मेरा इंटरेस्ट था, लेकिन आपको देखके तो इतना मैं ज्यादा हो गया, कि बस मेरे को कोई काम ही निसूस था ठीक है जी तीस में इतिस लोगों को फाइदा पहुंचा चुके हैं, यही था हमारा मकसद, कि जो भगवान से ड़ने वाले लोग है, वो हमारे साथ जुड़ जाए और भगवान ने हमारी बात सुन ली है, जो आप जैसे लोगों से हमारे संपर्क में डाला है और जुड़े रहना, हमेशा जुड़े रहना, मेरे बात भी जुड़े रहना, यह निसके भूलना नहीं और जहां तक पहुचा सकते हैं, पहुचा ही है, और शैद मैंने कहा भी था कि शैलजा आपको फोन करेगी, इनका नमबर जी जी, यह करणाल में रहते हैं, अच्छा, यहीं है ना, असपास, जी तो शैलजा आपको और आपके तमाम मरीजों को, जिस दिन आएगी सब को जमा करना, सब के इंटर्यू लेगी, किसी कोई आदमी अच्छा काम करता है, तो उसकी तशहीर, उसको दिखाना भी चाहिए, बुराई बुराई दिखती है, जहां देखो, अखबार में देखो, ट यूट्यूब के जरीए, जो भी ऐसे प्लेट फार्म है, तो ये शैलजा आपके कांटेक्ट में रहेंगी, ये अपनी टीम लेकर पहुँचेंगी, आप सेवा करते रहें, और दुबला करने के लिए शायद आपने नुस्खा पहुँचाता, तो बहुत अच्छा नुस्ख इससे जलती है, गलती है, पेट कम होता है, वेट कम होता है, कॉलिस्टॉल कम होता है, और हार्ट ब्लॉकिज तक की दुश्मन है ये, ब्रैन हैमरेज किसी को हो जाए, फालिज हो जाए, किसी का पेट ठीक नहीं हो, किसी का लीवा ठीक नहीं हो, किसी की किडनी सही नहीं हो, इन सब में यक सा काम करता है एक सा काम करता है तो ये नुस्खे आप अपने पास रखना कोई और चीज़ से आपकी खो जाए ये नुस्खे निक होने चाहिए और ये नुस्खे पहलाते रही है इतना पहलाईए कि आपके आस पास कोई नजर ना आए मरीज और आप बहुत अच्छा काम कर रहें भगवान आपसे बहुत खुश होगा और हम भी आपसे बहुत खुश हैं